अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। कल हमने टॉपिक डिस्कस किया था how to create and use a user defined function. उसमें हमने जनरल सिंटैक्स के बारे में पढ़ा था और उस सिंटैक्स की बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की थी। आज हमारा टॉपिक है जी function prototype. Function prototype को आप फंक्शन डिक्लेरेशन भी कह सकते हैं, ठीक है। डिक्लेरेशन का टॉपिक आप डिटेल में पढ़ चुके हैं। डिक्लेरेशन क्या होती है कि जब डेटा टाइप आप स्पेसिफाई करते हैं किसी वेरिएबल की तो उसको आप डिक्लेरेशन का नाम देते हैं। तो अभी हम function prototype या फंक्शन डिक्लेरेशन के बारे में पढ़ेंगे। अब ये होती क्या है इसकी, it is a statement that provides the basic information that the compiler checks and uses a function correctly. Function prototype आप कंपाइलर को बेसिकली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि फंक्शन जो है वो सही तरीके से काम कर सके। The function prototype और declaration consist of name of function, ठीक है, उसी तरह से जैसे हमने कल पढ़ा था। उसके अलावा आपकी एक रिटर्न टाइप आती है और फिर आपकी पैरामीटर लिस्ट आती है। अब जो हमने कल हेडर फाइल पढ़ी थी वो भी बिल्कुल इसी तरह से थी, रिटर्न रिटर्न टाइप आती थी, फंक्शन नेम आता था, पैरामीटर लिस्ट आती थी, लेकिन एक छोटा सा डिफरेंस है उस हेडर फाइल में और function prototype में। Function prototype में एंड में आपका टर्मिनेटर आता है, जबकि हेडर फाइल में कल जब हमने पढ़ा था तो हमारा टर्मिनेटर नहीं आया था। सेम जनरल सिंटैक्स या जनरल फॉर्म है, एक सिंपल सा डिफरेंस है कि हेडर फाइल में टर्मिनेटर नहीं आता। Function prototype का जब आप जनरल सिंटैक्स लिखेंगे तो उसमें आपका टर्मिनेटर आएगा। उसी तरह से अगर हम रिटर्न टाइप को डिस्कस करें तो रिटर्न टाइप जो है वो आपकी डेटा टाइप को स्पेसिफाई करती है कि आपकी डेटा टाइप क्या होगी। अगर आपका फंक्शन जो है वो कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा तो आपको पता है कि आप वॉइड कीवर्ड जो है वो यूज़ करेंगे। अगर आप कोई डेटा टाइप स्पेसिफाई कर देते हो, रिटर्न टाइप में आप डेटा टाइप बताते हो, फॉर एग्जांपल आप इंटीजर बता रहे हो, ठीक है, फंक्शन नेम आप रख देते हो सम, सम के बाद आप पैरामीटर्स दे देते हो, दो दे रहे हो आप इंटीजर। आपने पढ़ा था कि जब भी आप पैरामीटर्स लिस्ट बनाते हैं तो ये कोमा सेपरेटेड लिस्ट होती है, तो अगर आप दो पैरामीटर्स दे रहे हैं तो दोनों को कोमा से सेपरेट करेंगे और उसके बाद एंड पे आप टर्मिनेटर लगा देंगे, जिससे पता चलेगा कि ये आपका function prototype या फंक्शन डिक्लेरेशन है। नेक्स्ट आपका टॉपिक आता है जी कॉलिंग अ फंक्शन। एक फंक्शन को कॉल किस तरह से किया जाता है, ये बिल्कुल उसी तरह से ही है जैसे आप कहीं बैठे हुए हैं और आप किसी को अपने पास बुलाना चाह रहे हैं, अपने किसी वर्कर को या किसी एम्प्लॉय को किसी काम के लिए, तो आप उस एम्प्लॉय को कॉल करेंगे कि ऑफिस में आएँ और ये आके काम करें। इसी तरह से फंक्शन लिखा तो जाता है लेकिन उस फंक्शन को कॉल कैसे किया जाता है, ये एक प्रोसेस है that is use to invoke और execute a function to perform a specific task. A function can be called at any point in the main program. जो पीछे आपने सी के मेन प्रोग्राम पढ़े थे, आपकी एक हेडर फाइल आती है, उसके बाद आपका एक मेन फंक्शन आता है, बॉडी ऑफ मेन फंक्शन आती है, ठीक है, इसमें आपकी एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स आती हैं, ये सारी चीज़ें आप पढ़ चुके हैं।
तो आप function को किसी भी पॉइंट में मेन प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हैं। A function can be called with its name and correct sequence of parameters. Function को हमेशा आप करेक्ट नेम से कॉल करते हैं। फॉर एग्जांपल आप सम के function को कॉल करना चाह रहे हैं तो आप बिल्कुल एग्जैक्ट सम लिखेंगे, ठीक है, जिस नाम से आपने function बनाया होगा उसी का नाम लिखेंगे और एग्जैक्ट पैरामीटर्स लिखेंगे, जैसे ये नाम है और ये इसके पैरामीटर्स हैं, फिर ही आप function को कॉल कर सकेंगे। When function call statement is executed, जैसे ही आप function को कॉल करेंगे और उस function कॉल पे जब स्टेटमेंट जो एग्जीक्यूट हो जाएगी, then the control is transfer to the function body. उसके बाद and the statements in the function body are executed. After the execution, जब आपने मेन function में से कॉल कर ली अपने function को, function ने अपना काम कर लिया, सारी स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होगी, उसके बाद यह होता है the control is transfer to the calling function. जहाँ से आपने कॉल की थी कंट्रोल जो है वहाँ वापस शिफ्ट कर दिया जाता है। बाकी का इंशाल्लाह हम कल डिस्कस करेंगे।